नमस्कार दोस्तों, कोरोना वायरस केसेस में बढ़ोतरी के साथ ही अब हेल्थ एक्सपर्ट्स द्वारा लोगों को सावधानी बरतने और कोविड संक्रमण के लक्षणों पर ध्यान देने के लिए सचेत किया जा रहा है। कोविड वेरिएंट्स के बदलते व्यवहार के बीच लक्षणों में भी बदलाव आ रहे हैं। डॉक्टरों के अनुसार इस बार कोविड मरीजों में सर्दी, खांसी या diarrhoea जैसे लक्षणों के अलावा कम यूरिन पास करने और छाती में दर्द जैसे गंभीर लक्षण भी दिखाई दे रहे हैं। जैसे कि सीने में दर्द heart attack का एक संकेत होता है। ऐसे में ये एक ऐसा लक्षण है जिसे नज़रअंदाज करना घातक भी साबित हो सकता है। कोविड के मरीजों में heart attack के मामले बढ़ रहे हैं और साथ ही साथ उनमें एक्यूट कोरोनरी सिंड्रोम के मामले भी अधिक देखे जा रहे हैं। लेकिन कोविड संक्रमित कुछ मरीजों में diarrhoea के अलावा कम पेशाब लगने और chest pain जैसी शिकायतें भी देखने को मिली हैं। कोविड मरीजों में दिख रहे हैं ये भी लक्षण।
लेकिन उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही महत्वपूर्ण वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहेंगे।
वहीं डॉक्टरों के अनुसार कोविड 19 संक्रमण के जो नए लक्षण इस बार मरीजों में देखने को मिल रहे हैं, उनमें ये परेशानियां प्रमुख हैं। बहुत अधिक थकान महसूस करना, कुछ समय के लिए सूंघने और स्वाद समझने की क्षमता कम होना, कंपकंपी के साथ बुखार, सांस लेने से जुड़ी परेशानियां, सिरदर्द और मांसपेशियों में दर्द, उल्टी, सर्दी, खांसी और खराब गला, नाक बहना। कोविड संक्रमण से बचाव के उपाय। कोविड 19 संक्रमण के खतरे को देखते हुए देश के कुछ हिस्सों में मास्क पहनना फिर से अनिवार्य कर दिया गया है। मास्क पहनने से संक्रमण के प्रसार का खतरा काफी हद तक कम किया जा सकता है। इसलिए घर से निकलते समय या दूसरे लोगों से मिलते समय अपने चेहरे पर मास्क लगाएं और नाक और मुंह को अच्छी तरह कवर करें। किसी भी तरह लक्षण दिखने पर अपने डॉक्टर को इस बारे में सूचित करें। सर्दी, खांसी या किसी भी अन्य प्रकार की समस्या होने पर घर से बाहर ना जाएं। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें और दूसरों से सुरक्षित दूरी बनाएं। भीड़ भरी जगहों पर जाने से बचें। घर में हो तो खिड़कियों को खोल कर रखें। साबुन और पानी से अपने हाथों को बार-बार साफ करें। अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें। वैक्सीनेशन करवाएं।